हेलो दोस्तों, नमस्कार। ओनली सिविल्स गुरु में आपका स्वागत है। I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपनी स्टडी कंटिन्यू कर रहे होंगे दोस्तों। दोस्तों ये थर्ड जनवरी 2022 का यानी कि 2022 का डेली Current Affairs का सेशन है जो हम डेली लेके आते हैं, जिसे बोलते हैं DNA. हम हमारी भाषा में है डेली News Analysis. हम दोस्तों इसलिए वीडियो शाम तक पहुंच पाता है क्योंकि हम पर डे की जो न्यूज़ हैं उनको एनालिसिस करते हैं और जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट है उनको हम कवर करते हुए आपके लिए एक वीडियो तैयार करते हैं दोस्तों। मतलब हम प्रीवियस ईयर या सेकंड जैन या फर्स्ट जैन का कोई भी आ, मतलब Current Affairs इसमें नहीं डालते हैं जिससे कि आपको कोई भी प्रॉब्लम हो। तो ये थर्ड जनवरी जनवरी की बात हो रही है तो थर्ड जनवरी का ही इसमें कंटेंट होगा दोस्तों। इसलिए हमारी टाइमिंग पाँच बजे के आसपास है, हम पाँच बजे इस वीडियो को लॉन्च करेंगे, प्रीमियर करेंगे वगैरह वगैरह, ठीक है। तो इवनिंग में हम पाँच बजे इस वीडियो को लेके आ, मतलब आते हैं, पाँच बजे हम इसको अपलोड करते हैं दोस्तों। तो ये हमारा पर डे का जो शेड्यूल है वहाँ से हम सारा कंटेंट उठाते हैं, आ, फिर एडिट वगैरह करते हैं और उसके बाद अपलोड करते हैं। तो ये पर डे के बेसिस पे थर्ड जनवरी का है, ठीक है दोस्तों। और इससे भी अच्छा कंटेंट बनाने की हम बार बार कोशिश कर रहे हैं। आप थोड़ा सा हमें कमेंट करके प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करके हमें थोड़ा सा इंगेजमेंट दे सकते हैं, थोड़ा सा हमारे लिए प्यार दिखा सकते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग our time. तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है कि प्रोजेक्ट हिमांक किस राज्य में शुरू किया गया। इस समय बात हो रही है दोस्तों प्रोजेक्ट हिमांक की, बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है, किस राज्य में शुरू हुआ है आप देख सकते हैं, बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में कमेंट करके दोस्तों। तो ये दोस्तों ये साउथ लद्दाख यानी कि ये लद्दाख में शुरू हुआ है प्रोजेक्ट हिमांक। हिमांक से आप समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं बर्फ़ की बात हो रही है। हिमांक का मतलब होता है इसे फ्रीजिंग पॉइंट, तो कहीं ना कहीं बर्फ़ की बात हो रही है। तो हिमांक कहाँ पर हो सकता है? लद्दाख में है, जम्मू कश्मीर है तो चारों ही स्टेट में, लेकिन ये दक्षिण लद्दाख में प्रोजेक्ट हिमांक की शुरुआत हुई है दोस्तों। Option B is the right answer. अब आप एक्सप्लेनेशन के साथ देख सकते हैं कि चीन जो है, चीन की सीमा से सटे जम्मू कश्मीर के लद्दाख में सीमा सड़क संगठन, जिसे क्या बोलते हैं हम, बी आर ओ बोलते हैं, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने मोटर गाड़ियों को चलने लायक, यानी कि जो मोटर गाड़ियां हैं, दुनिया की सबसे ऊंची सड़क बनाई है। क्या दुनिया की सबसे ऊंची सड़क बनाई है, किसने बनाई है? ऑप्शन ये भी आ सकता है किसने बनाई है, तो आप बता सकते हो कि बी आर ओ ने, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन से ये सड़क बनाई है दोस्तों। यह सड़क दोस्तों 19,300 फीट से ज़्यादा की ऊंचाई पर स्थित उमलिंगला टॉप से होकर गुजरती है। तो ये भी पूछ सकते हैं कि जो सड़क बनाई गई है बी आर ओ के द्वारा वो किस टॉप से होकर गुजर सकती है, तो वह उमलिंगला टॉप से होकर गुजर सकती है दोस्तों। वहीं बात करें बी आर ओ की, तो दोस्तों बी आर ओ की स्थापना कब हुई थी? बी आर ओ की स्थापना हुई 1960 में। कब हुई? 1960 में। 1960 में बी आर ओ की स्थापना हुई और ये नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर स्थित है दोस्तों। और बी आर ओ के जो डी जी हैं, डायरेक्टर जनरल हैं, वो कौन है? लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी हैं दोस्तों। और यह मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में काम करता है। किसके? मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर में काम करता है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन दोस्तों, ठीक है।
अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू। हाल ही में ओटीटी प्लेटफॉर्म नेटफ्लिक्स, जहां बहुत सारी पिक्चर्स वगैरह आप देखते हो, बहुत सारी वेब सीरीज देखते हो, और अमेजन प्राइम को किस मिनिस्ट्री के दायरे में लाया गया है? ओटीटी पे कंट्रोल करने की बात बहुत टाइम से चल रही है। ये लोकसभा और राज्यसभा में काफ़ी बड़ा मुद्दा बना हुआ है कि इस पर हमें कोई ना कोई बिल लेके आना चाहिए। क्या लेके आना चाहिए? बिल लेकर आना चाहिए। तो ओटीटी प्लेटफॉर्म जो नेटफ्लिक्स है और अमेजन प्राइम है दोस्तों, किस मिनिस्ट्री के दायरे में आए बताइए कमेंट करके आप। तो ये दोस्तों किसके आए दायरे में आए हैं? तो ये आए हैं ministry of information and broadcasting के। किसके? Ministry of information and broadcasting के दायरे में आए दोस्तों। Option number C is the right answer regarding this. तो यह ministry of information and broadcasting के अंदर में दोस्तों, ठीक है। ये हम बात कर रहे हैं किसकी? आईबी की, इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के अंदर में, ठीक है। हाल ही में digital media platform ministry of electronics and information technology के अंडर में लाया गया है। ये जितने भी नेटफ्लिक्स, अमेजॉन जो ओटीटी जिनको बोलते हैं ओवर the top, <clears throat> जबकि other media like print television है, प्रिंट मीडिया है, टेलीविज़न है, रेडियो है, इनको क्या है, इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के दायरे में ही लाया गया है। बट यूट्यूब, फेसबुक, टिकटॉक और व्हाट्सअप जो है इनको किसके, माइटी के अंदर में, ministry of information and ministry of information and electronics technology के अंडर में लाया गया है दोस्तों। किसके? मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी कि इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेक्नोलॉजी के अंडर में लाया गया है यूट्यूब, फेसबुक। अगर हम बात करें लाइक सोशल मीडिया जितने भी हैं उनको माइटी के अंदर में लाया गया है, ठीक है। I hope आप समझ रहे होंगे दोस्तों। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिएगा। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए दोस्तों, जिससे हमें थोड़ा सा एंगेजमेंट मिलते है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, हाल ही में किस देश ने K S L V two Nori Nuri rocket को लॉन्च किया दोस्तों? ठीक है, तो ये कौन सा है? K S L V Nuri sorry K S L V two Nuri rocket. तो किसने किया दोस्तों? ये किया है साउथ कोरिया, यानी कि option A is the right answer. दक्षिण कोरिया ने K S L V two Nuri rocket को हाल ही में लॉन्च किया है दोस्तों। ये दक्षिण कोरिया ने हाल ही में लॉन्च किया है। नूरी रॉकेट जो है हीलियम टैंक जो है इसका वो लूज हो गया था, यानी कि उसमें प्रॉब्लम आ गई थी हीलियम टैंक में, उसके लूज हो जाने के कारण ये जो रॉकेट है क्या दोस्तों विफल हो गया। क्या हो गया? विफल हो गया और, और सफलतापूर्वक अपनी कक्षा में नहीं पहुंच पाया दोस्तों। और ये तीन स्टेज का रॉकेट है। कितना? थ्री स्टेज का रॉकेट है, टू स्टेज सॉलिड है और एक गैसियस स्टेज इसमें दोस्तों। दो सॉलिड स्टेट है और एक गैसियस स्टेट है दोस्तों, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर फोर, देश ने, देश में हाल ही में बेटर हेल्थ किस देश ने, सॉरी क्वेश्चन ये था थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया, किस देश ने हाल ही में बेटर हेल्थ स्मोक फ्री अभियान चलाया है? यानी कि जो लोग धूम्रपान करते हैं उनके लिए, उनकी हेल्थ को बेटर करने के लिए क्या चलाया है? Better health smoke free programme. तो किसने चलाया है दोस्तों? ये यूके, यूनाइटेड किंगडम यानी कि ब्रिटेन में ये प्रोग्राम चला है, इस बेटर हेल्थ स्मोक फ्री अभियान। ये योग, ये यू, यूके की सरकार ने दोस्तों ये अभियान चलाया है। यह प्रोग्राम जो है उन युवाओं पर असर पड़ रहा है, यानी कि जो लोग स्मोक करते हैं उनकी समस्या से निजात दिलाने के लिए, उनको इस प्रोग्राम से छुटकारा दिलाने के लिए इस प्रोग्राम को यूके की गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है। लगभग अगर हम बात करें पाँच परसेंट जो टीनेजर्स हैं, यानी कि पाँच परसेंट जो एडल्ट हैं यूके में, वो धूम्रपान की जो लत है, यानी कि जो धूम्रपान है, स्मोक करते हैं, उससे प्रताड़ित हैं। <clears throat> यानी कि एक तरीके का टीनेजर्स में एडिक्शन बन गया है दोस्तों। तो इसलिए better health smoke free programme किसने चलाया है? यूनाइटेड किंगडम यूके की सरकार ने। ये यूपी थोड़ा गलत लिख गया है, sorry for that. Next question है आपका क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय, किसकी बात हो रही है? Ministry of new and renewable energy, MNRE की बात हो रही है। हाल ही में नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के अनुसार भारत के हरित ऊर्जा उद्योग ने जून 2014 से जून 2021 तक कितने अरब डॉलर का एफडीआई यानी कि प्रत्यक्ष विदेशी निवेश प्राप्त किया है? FDI stand for foreign development investment प्राप्त किया है दोस्तों। तो कितने बिलियन डॉलर का बताइए। देखो ऑप्शन जो है आते हैं एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा <clears throat> क्लोजली, तो आप कंफ्यूज नहीं होना है। दो से तीन बार जब वीडियो को रिवाइज करेंगे, रिवाइज करेंगे तो आपके माइंड में वो आंसर बहुत सटीक बैठ जाएगा। तो ये क्या है दोस्तों, एफडीआई आया है करीब ऑप्शन नंबर सी सत्ताईस बिलियन डॉलर का। कितना? 27 बिलियन डॉलर, ठीक है, 27 बिलियन डॉलर का एफडीआई आया है हरित ऊर्जा उद्योग में, ठीक है। उसके बाद हाल ही में जो है ग्लासगो में कॉप 26 का क्या हुआ था? कोप 26 का जो <clears throat> सम्मेलन हुआ ग्लासगो, ग्लासगो जो है यूके में है, यूनाइटेड किंगडम में, कॉप 26 का जो है वहाँ पर सम्मेलन हुआ था। उसमें इंडिया ने 2017 तक, 2070, 2070 तक शुद्ध यानी कि नेट कार्बन उत्सर्जन को जीरो, जीरो मतलब शून्य करने की घोषणा की। कोप 26 में जो ग्लासगो में हुआ है, इंडिया ने 2070 तक क्या किया कि हम जीरो कर लेंगे अपने कार्बन उत्सर्जन को। और भारत के पास दुनिया की चौथी सबसे बड़ी पवन ऊर्जा विंड एनर्जी की क्षमता है। कितनी? चौथी। विंड एनर्जी में इंडिया फोर्थ नंबर पर है दोस्तों।
वहीं ग्रीन एनर्जी, जैसे ग्रीन एनर्जी में क्या क्या आता है, जैसे प्राकृतिक ऊर्जा से बने हुए स्रोत हैं, लाइक हम सोलर एनर्जी है, पवन ऊर्जा है, जल ऊर्जा है, भूगर्भ ऊर्जा है, और पादपों यानी पेड़ों से उत्पन्न ऊर्जा को हम ग्रीन एनर्जी की श्रेणी में रखते हैं। यानी कि सोलर एनर्जी जो सूर्य से आती है दोस्तों, पवन एनर्जी जो हवा से आती है, जल एनर्जी जो पानी से होती है, भूगर्भ मतलब जो कि <clears throat> पृथ्वी से आती है दोस्तों, उसे कहते हैं ग्रीन एनर्जी। वहीं एफडीआई एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके तहत किसी अन्य देश में एक फर्म के उत्पादन और अन्य गतिविधियों को नियंत्रित करने के उद्देश्य से संपत्ति का स्वामित्व प्राप्त करते हैं दोस्तों, वो कहलाता है एफडीआई। मतलब कोई भी देश क्या करता है, किसी दूसरे देश में आकर अपना इन्वेस्टमेंट करता है एक तरीके से। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हाल ही में आईसीसी, आईसीसी की बात हो रही है, आईसीसी के द्वारा किस भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी को साल की सर्वश्रेष्ठ टी ट्वेंटी क्रिकेटर के रूप में चुना गया है दोस्तों? किसको चुना गया है? ये है option number A Smriti Mandhana. Smriti Mandhana को क्या चुना गया है? सर्वश्रेष्ठ टी ट्वेंटी क्रिकेटर के रूप में चुना गया है। ठीक है, मंधाना के अलावा दोस्तों टेमी ब्यूमेंट जो कि इंग्लैंड की हैं, नेट साइबर ये भी इंग्लैंड की हैं, और गैबी लुइस ये आयरलैंड की हैं, इस पुरस्कार की श्रेणी में हैं, इस पुरस्कार की दावेदार हैं। स्मृति मंधाना ने दोस्तों 2021 में नौ टी ट्वेंटी मैच खेले हैं और उन्होंने 32 की औसत से 255 रन बनाए हैं दोस्तों। वहीं <clears throat> आईसीसी की बात करें, इंडियन क्रिकेट काउंसिल की बात करें, आईसीसी की सॉरी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की बात करें तो इसकी स्थापना 1909, 15 जून 1909 में हुई थी। ठीक है, आईसीसी की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में सावरा कुड्डू जल विद्युत परियोजना का उद्घाटन किया है? सावरा कुड्डू जल विद्युत परियोजना का उद्घाटन कहाँ किया है? ये क्या है? Option number B Himachal Pradesh में। कुड्डू जल विद्युत परियोजना कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में दोस्तों। तो ये सावरा कुड्डू जल विद्युत परियोजना 111 मेगावाट की है और इसकी लागत क्षमता 2080 करोड़ रुपए है। हिमाचल प्रदेश में सुपोषण घरों में यानी सब घरों को एलपीजी कनेक्शन कराने वाला पहला राज्य बन गया है। सारे घरों में <clears throat> हंड्रेड परसेंट यानी कि हंड्रेड परसेंट सुपोषण के लिए एलपीजी कनेक्शन देने वाला पहला राज्य कौन बन गया है? हिमाचल प्रदेश। यहाँ पर मुख्यमंत्री शहरी रोजगार गारंटी योजना भी चालू है दोस्तों। कहाँ पर चालू है? मुख्यमंत्री शहरी रोजगार योजना हिमाचल प्रदेश में चालू है दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के हाईकोर्ट ने देश की पहली पेपरलेस अदालत यानी कि देश का पेपरलेस पहला पेपरलेस हाईकोर्ट बन गया है? <clears throat> कौन सा हाईकोर्ट है दोस्तों? ये बना है केरल का हाईकोर्ट। यानी केरल का हाईकोर्ट देश का पहला पेपरलेस अदालत बन गई है। जो क्या है, इससे पेपर की बचत होगी और पर्यावरण को लाभ होगा। क्योंकि पेपर का यूज करने से दोस्तों होता क्या है, कि पेपर का जब वेस्टेज हो जाता है तो वो इन्वायरमेंट इन्वायरमेंट में यानी कि पर्यावरण में पहुंच जाता है वेस्ट और इन्वायरमेंट को बहुत ज़्यादा हानि पहुंचाता है। तो इसलिए पेपर से भी बचत होगी और फाइनेंशियली और इकोनॉमिकली हम इससे फ़ायदा मिलेगा दोस्तों, ठीक है। हाल ही में सार्वजनिक शौचालय की स्थिति को सुधारने के लिए right to pee right to pee अभियान कहाँ से शुरू किया गया दोस्तों? हाल ही में सार्वजनिक शौचालय की स्थिति सुधारने के लिए राइट टू अभियान चलाया गया है कि सरकार ने, महाराष्ट्र सरकार ने चलाया है। Option number B is the right answer. तो यह अभियान महाराष्ट्र में शुरू किया गया है और पुणे स्टेडियम का नाम नीरज चोपड़ा के नाम पर रख दिया गया है। पुणे स्टेडियम का नाम मतलब कि क्या गया है, नीरज चोपड़ा स्टेडियम कर दिया गया है दोस्तों, ठीक है। ठीक है दोस्तों, थोड़ा एक क्वेश्चन यहाँ थोड़ा ले लेते हैं हाई कोर्ट वाला। देखो <clears throat> हाई कोर्ट जो है, हम पहले बात करें सुप्रीम कोर्ट की, तो आर्टिकल 129 जो है दोस्तों, आर्टिकल 129 क्या करता है, ये सुप्रीम कोर्ट के लिए, ये क्या है, Supreme Court is to be the court of record है दोस्तों। वहीं आर्टिकल 131 जो है, आर्टिकल 131 जो है सुप्रीम कोर्ट का, ये ओरिजिनल जुरिडिक्शन है किसी भी सुप्रीम कोर्ट का, यानी कि ओरिजिनल जुरिडिक्शन किसके अंडर में आएगा, आर्टिकल 131 के अंडर में आएगा दोस्तों। वहीं बात करते हैं दोस्तों आर्टिकल 124 क्या कहता है। आर्टिकल 124 कहता है ये इसके अकॉर्डिंग एक यूनियन जुडिशरी होगी दोस्तों, जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में दिया हुआ है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में दिया हुआ है कि आर्टिकल 124 के अकॉर्डिंग क्या होगा, एक यूनियन यानी कि <clears throat> सेंटर की जुडिशरी होगी, वो क्या है, सुप्रीम कोर्ट है जो, ठीक है। ये कह रहे हैं कि यहाँ पर एक सुप्रीम कोर्ट होगा एंड उसके साथ एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे दोस्तों। क्या होंगे, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होंगे। अब ऑप्शन में जो है कमेंट करके बताइए कि हमारे यहाँ चीफ जस्टिस इंडिया को मिलाकर कितने जज हैं सुप्रीम कोर्ट में दोस्तों, ये आपके लिए चैलेंज है। वहीं हाई कोर्ट की बात करें तो हाई कोर्ट जो है दोस्तों आर्टिकल <clears throat> 217 में क्या है, आर्टिकल किसके बारे में, हाई कोर्ट के बारे में, यानी कि हाई कोर्ट की जो स्थापना का है वो क्या है, आर्टिकल 217 जो है is related to sorry high court, तो आर्टिकल 217, ठीक है, ये हाई कोर्ट से रिलेटेड है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन बात कर रहे थे हम, अच्छा ये कुछ और रह गया था। महाराष्ट्र के जिलों में एंटी नारकोटिक सेल स्थापित करने की घोषणा की है, क्योंकि आप देख सकते हैं आर्यन खान केस है या सुशांत सिंह राजपूत केस है, तो एनसीबी के लिए और एंटी नारकोटिक सेल के लिए बहुत ज़रूरी हो गया है कि ड्रग्स को प्रतिबंधित करना, क्योंकि ड्रग्स की वजह से बहुत सारे युवाओं में बहुत सारी प्रॉब्लम्स खड़ी हो रही हैं, क्योंकि ड्रग्स लेने से लोग बहुत ही ज़्यादा मेंटली डिप्रेशन में चले जाते हैं, बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी हो जाती है, और ये हमारे देश के लिए, हमारे ही अपने कंट्री के लिए क्या है, बहुत हार्मफुल है, चाहे वो फाइनेंशियल हो, चाहे वो टेररिज्म को लेकर हो, तो there is a lot of problem with is drugs. तो ड्रग्स को कंट्रोल करना चाहिए, इसको ख़त्म करना चाहिए। तो इसलिए एंटी नारकोटिक सेल बनाया गया है कहाँ पर? महाराष्ट्र में। भारत का पहला कृषि निर्यात सुविधा केंद्र पुणे में खोला गया है। कहाँ पर? पुणे में क्या खोला गया दोस्तों? कृषि यानी एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट केंद्र खोला गया है। वहीं और बात करें महाराष्ट्र की तो लोनार झील, उजानी बांध, जायकवाड़ी बांध और कोयना बांध भी कहाँ पर है? ये भी महाराष्ट्र में सिचुएटेड है दोस्तों। कहाँ पर? महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में फ्लोरोना संक्रमण का पहला मामला सामने आया? बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। जैसे जैसे ओमिक्रोन बढ़ रहा है उसी के साथ ये फ्लोरोना संक्रमण भी देखा जा रहा है। तो पहला मामला कहाँ पर देखा गया? इजराइल में। ऑप्शन नंबर सी, फ्लोरोना संक्रमण का पहला मामला इजराइल में देखा गया दोस्तों। और इजराइल के जो राष्ट्रपति हैं वो कौन है? इसाक हर्जोग इजराइल के नए राष्ट्रपति बने हैं। और इजराइल ने दोस्तों ओफेक सिक्सटीन नामक ये एक स्पाई सैटेलाइट लॉन्च किया है, यानी एक तरीके का ओफेक सिक्सटीन जासूसी सैटेलाइट है जो कि इजराइल ने लॉन्च किया दोस्तों। ठीक है, अब हम बताते हैं फ्लोरोना के बारे में। फ्लोरोना संक्रमण एक्चुअल में क्या है समझो अभी। तो दोस्तों फ्लोरोना मतलब F L O R O N A, flurona, ये है फ्लोरोना आपका। तो ये किससे मिलके बना है? ये F L U flu plus corona, C O R O N A, यानी कि फ्लोरोना जो डेवलप हुआ है फ्लू प्लस कोरोना के डिटेक्ट होने से, डेवलप होने से बना है। इसका पहला केस मैंने बताया कि इसराइल में देखा गया। ये बहुत बड़ा मेजर ब्रेकडाउन है किसी भी इम्यूनिटी के लिए, यानी कि किसी भी इम्यूनिटी को फ्लू प्लस कोरोना हो जाता है तो उसकी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा ब्रेक डाउन हो जाती है। ये एक तरीके का दोस्तों इन्फ्लुएंजा वायरस है और सार्स कोवी टू एंटर करता है किसमें? बॉडी में। यानी कि ये है क्या, एक तो फ्लू हो गया, तो फ्लू किससे होता है? इन्फ्लुएंजा वायरस से होता है। तो एक साथ बॉडी में इन्फ्लुएंजा वायरस और कोरोना किससे होता है? सार्स कोवी टू से। यानी सार्स कोवी टू का जो वायरस है और इन्फ्लुएंजा का वायरस है, दोनों बॉडी में एक साथ एंटर करते हैं तो क्या बन जाता है? फ्लोरोना बन जाता है दोस्तों। ठीक है, तो ये दो डिफरेंट टाइप के वायरस हैं। तो ये क्या करते हैं, बॉडी में जब एंटर कर जाते हैं तो क्या बन जाता है? फ्लोरोना बन जाता है और इस हाईली हाईली इंपैक्टेड। अभी रिसेंटली ये केस इसराइल में देखा गया, एक प्रेग्नेंट वीमेन थी, उसको हॉस्पिटल में एडमिट किया गया और उसको डिलीवरी के दौरान ये क्या है, पाया गया फ्लोरोना उस यंग लेडी में, सॉरी प्रेग्नेंट वीमेन लेडी में पाया गया। बट वो यंग वीमेन लेडी क्या थी, that was not vaccinated for both viruses, वो वैक्सीनेट नहीं की गई थी, इसलिए भी ये सिम्टम्स देखा गया। सो प्लीज गाइस, दोनों डोज जितनी है ले चुके हैं आप तो ले लीजिए, सॉरी ले चुके हैं तो अच्छी बात है, नहीं लिए हैं तो आप दोनों कोरोना की डोज जरूर लें, जिससे आपके लिए और सबके लिए बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि आप कोरोना की दोनों डोज जरूर ले लें। ठीक है, I hope आप फ्लोरा समझ गए होंगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, हाल ही में राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की रिपोर्ट के अनुसार 2021 में भारत में कितने बाघों की मृत्यु हुई? ठीक है, ये बात कर रहे हैं कितने बाघों की मृत्यु हुई एनटीसीए के according. NTCA stand for National Tiger Conservation Authority दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए यानी 126 जो है बाघों की मृत्यु हो गई है 2021 में भारत में 126 बाघों की मृत्यु हो चुकी है दोस्तों। ठीक है, हाल ही में मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में एक बाघ की मृत्यु देखी गई है और सबसे ज़्यादा जो मृत्यु हुई है वो दोस्त किस में हुई है? मध्य प्रदेश में, यानी कि एमपी में 44 बाघों की मृत्यु हो चुकी है। उसके बाद सबसे उसके बाद सेकंड नंबर पर महाराष्ट्र, उसके बाद नंबर तीन पर है कर्नाटक, यानी कि मध्य प्रदेश के बाद महाराष्ट्र और कर्नाटक में सबसे ज़्यादा बाघों की मृत्यु देखी गई है दोस्तों। हम एनटीसीए की बात करें तो राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण जो है Ministry of Environment Forest Climate Change के अंदर एक स्टेटरी बॉडी है, सांविधिक संस्था है पर्यावरण और वन मंत्रालय के तहत। और इसकी स्थापना कब हुई थी? दिसंबर 2005 में एनटीसीए की स्थापना हुई थी दोस्तों। ठीक है, इसके रिगार्डिंग कुछ और भी बताता हूं मैं आपको। ठीक है दोस्तों, अब उसके बाद अब तक भारत में इक्यावन टाइगर रिजर्व्स हैं। कितने? 51 मैंने पूछा था, इक्यावन टाइगर रिजर्व हैं। अभी रिसेंटली जो है श्रीविल्लीपुथुर मेगामलाई टाइगर रिजर्व को इक्यावनवां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है। कौन सा? श्रीविल्लीपुथुर मेगामलाई टाइगर रिजर्व को कौन सा इक्यावनवां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है दोस्तों। ठीक है, ये कहाँ पर है? श्रीविल्लीपुथुर तमिलनाडु में स्थित है। तो अब तक भारत में कितने टाइगर रिजर्व हो गए? इक्यावन, फिफ्टी वन टाइगर रिजर्व हो सकते हैं, हो गए हैं। एनटीसीए का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है दोस्तों। ठीक है, अगर हम बात करें स्टेट वाइज की किस राज्य में कितने बाघ हैं, कितने टाइगर्स हैं, तो मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों सबसे ज़्यादा टाइगर जो है कर्नाटका में है, कर्नाटका में, सॉरी मध्य प्रदेश में, सॉरी सबसे ज़्यादा जो टाइगर हैं एमपी में है, मध्य प्रदेश में 526 टाइगर हैं, यानी कि 526 टाइगर हैं, बाघ हैं। उसके बाद नंबर दो पर है कर्नाटका, कर्नाटक में कितने हैं? 524। उसके बाद नंबर तीन पर उत्तराखंड यूके है, वहाँ पर कितने हैं? 442 टाइगर हैं दोस्तों। ठीक है, उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश का नंबर बाईस में है, उत्तर प्रदेश यूपी में 117 टाइगर है। कितने? 117 दोस्तों। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस देश ने विश्व की सबसे लंबी मेट्रो लाइन की शुरुआत की है? सबसे लंबी मेट्रो लाइन, तो ऐसा कारनामा तो चीन ही कर रहा है आजकल। ऑप्शन नंबर सी, चीन ने सबसे लंबी मेट्रो लाइन की शुरुआत की है दोस्तों। चीन ने विश्व की सबसे लंबी मेट्रो लाइन की शुरुआत की है और यह मेट्रो परियोजनाओं के मामले में चीन का संघाई शहर नंबर वन पर है। कौन सा? संघाई में सबसे ज़्यादा मेट्रो लाइन है दोस्तों। ठीक है, ये थे आपके बारह क्वेश्चन आप और भी आगे बढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हमने लिया है, आगे से और अच्छी कोशिश करेंगे। और कमेंट सेक्शन में आप हमें बताइएगा कि क्या हम इसमें ऐड ऑन कर सकते हैं और क्या नहीं। उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। प्लीज़ देखते रहिए, लाइक सब्सक्राइब शेयर करते रहिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों रिक्वेस्ट है दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। Thank you for watching it. आपके लिए कुछ अभ्यास प्रश्न है जिनको आपको उत्तर देने हैं। वर्तमान में भारत में कितने टाइगर रिजर्व है, मैंने वैसे ऑप्शन में बताया है। दूसरा क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत की लोकसभा अध्यक्ष कौन है या के कौन है। आर्टिकल 60 जो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का, वो किससे रिलेटेड है। जम्मू कश्मीर के वर्तमान उपराज्यपाल कौन है। उत्तर प्रदेश की लोकसभा सीटें कितनी हैं और राजस्थान के राज्यपाल कौन है। ये बहुत छोटे और मामूली क्वेश्चन है, आप कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करके बताइएगा और इनके आंसर दीजिएगा। So thank you for watching it and love you all guys. बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ कि ज्ञान बांटने से बढ़ता है, कभी घटता नहीं है। और ज्ञान का जितना अभ्यास करोगे वो उतना ही आपके साथ आगे चलेगा और आपको आगे ले जाएगा। So thank you for watching it और देखते रहिए हमारे साथ and love you all guys.